दोस्तों इंडिया वानम पाकिस्तान के वीश खेला गया ओडिया एसी एकप दोर तेज का काटदार मुकाबले जाना सोपरफूर में पहुंची दोनों टीमों ने एक दूसरे को हराने में कर दी सारी हदे पार क्यूंकि फाइनल में पहुंचने के लिए दोनों टीमों के देखा जिसमें काफी विवाद भी देखने को मिला और प्राट कोली और केर राहून ने बनाया सबसे बड़ा बल्ड रिकॉर्ड और पाकिस्तान टीम के परकच्छे उड़ा दिये वाइन रोई सर्मा ने पाकिस्तान के बॉलर का मार मार कर भूत बना दिया तो दोस्तों ज अच्छे फॉर्म से गुजर रही थी जिसके चलते एक कांटेदार मुकाबला भी देखने को मिला बहीं दोनों टीमों के बीच यह महा मुकाबला रिजर्ब डे पर रखा गया था क्यूंकि पिछला मुकाबला 22 की वज़े से रद हो गया था और वहीं इस मैच के लिए सभी फैंस काफी आदा एकसाइटेड भी थे वहीं आकर में सभी ने ऐसा मंजर देखा जिसने क्रिकेट यगत को हिला कर रख दिया तो इस तो अब बात करते हैं मैच के पूरे हाइलाइट की तो यह महा मुकाबला स्री लंका के एतिहां से कॉलंबो स्टेडियम में खेला गया ज तरे कप्तान रोईस सर्मा और प्रिंस नाम से मसूर सुमन गेल भारत की सुरुबात हर मैच की तरह सांदार राई और पाकिस्तान की ओर से पहला ओबल लेकर आज साइन अप्रीदी जो की खतननक बॉलर की सूची में आते हैं रोईस सर्मा को कई वार आउट कर चुके हैं व और के बाद भारत का स्कूर 23 रन हो चुका था बाइं गिल यहां पर रुकने वाले नहीं थे अप्रीदी के ही पांच वे ओवर में गिन ने एक वार फे ओवर से तीन चौका लगा कर अप्रीदी के होंश ठेकाने लगा दिये अब पांच ओवर के बाद तीम इंडिया का स्क सादब खान पर ढावा बोला और ओवर में दो चौके और एक छक्के की मदद से 21 रन का एक बड़ा ओवर निकाला और गेल आप 50 रन का आंकड़ा चुचो चुके थे अब पाकिस्तान के बॉलर अपनी लाइन लेंद भूल चुके थे बाइं अब टीम का स्कूर 23 नवे पर 0 विकेट हो गया था और अंगले ही ओवर में टीम ने स्वरन का आकड़ा चुगा और सादब खान के पंदरवे ओवर में प्रोई सर्मा ने स्क्स लगा कर अपना आर्था तक पूरा किया और ओवर से 12 निकाले अब टीम इंडिया को रोई सर्मा के रूप में सबसे बड़ा जटका लगा सादब खान की तरवे ओवर की चौती वाल पर रोई सर्मा आउट हुए इसके चलते टीम का स्कोर 122 पर एक विकेट हो चुका था और देखते ही देखते अप रीदी के अंगले ओवर में गिल भी पवेलियन लौट चुके थे और अब टीम की ओपनिंग जोड 33 ओवर के बाद के अल रहुल ने अपना आर्चा तक भी पूरा किया और टीम इंडिया का स्कोर 200 के पर पहुचा दिया अब भारत्य टीम एक बड़े स्कोर की ओर बढ़ रही थी 38 वे ओवर में केंग कोली ने भी अपना चासा कंप्लेट किया अब दोनों के बीच 179 की पार बढ़ रहे थे और मातर पांच ओवर में दोनों वन लिवाजों ने पाचास रन बना डाले अब टीम इंडिया 300 के पर जा चुके थी 37 ओवर में किंग कोली ने इतना ओडियाई का 47 वे सतक जड़ा बाई देखते ही देखते किया रहुल भी सतक जड़ चुके थे और दोनों टारगेट मिला बाई बाई बराट कोली ने 122 रन बना कर नोट आउट लोटे और केल रहुल ने भी 111 रन की पारी केली और पावेलियन नावाद लोटे अब बारी थी पाकिस्तान के बल्लेवाजों की 156 रन का लगा आसान नहीं था बाई पाकिस्तान के पास बावार और फकर जवान जैंसे दुरंदर खिलाडी थे बहीं पाकिस्तान की ओर से उपनिंग करने आए सलामी बल्लेवाज इमाम उलहाज और फकर जवान दोनों ही खतनाक बल्लेवाज की सूची में आते हैं लेकिन पाकिस्तान की शुरुआ ज़्यादा खास नहीं रही और इमाम में सुमन गिल को केज दे वैटे मात नो रन बनाकर पविलियन लोटे इसके चलते टीम के स्कोर 17 पर एक विकेट हो चुका था अब क्रीच पर जोड़ी थी कप्तान बावर आजम और फकर जवान की दोनों के बीच आप 26 रन की साज़दारी भी देखने को मिली और अब दोन पाकिस्तान की टीम चरती हुई नजर आ रही थी क्यूंकि पाकिस्तान का इसको दस ओवर के बाद के वाद के बल तिरतालीस रन पर दो विकेट हो चुका था वहीं बावर के जाने के बाद क्रीच पर अब मोहमद रिजवान आये और रिजवान आते हैं साड़ लठा और के पार वे ओवर में आउट हो गए अब तीम का स्कोर 47 पर तीन विकेट हो चुका था लेकिन फकर जवान अभी विक्रीच पर डटी हुए थे अब जोड़ेती सल्मान अली आगा और फकर जवान दोनों के वीच अप इस रन की साज़दारी पनप चुकी थी दोनों बल्लेवा सेट हो चुके थे लेकिन पाकिस्तान को सबसे बड़ा जटका 19 वे ओवर में कुल्दी प्यादव ने दिया 19 वे ओवर की दूसरी बॉल पर कुल्दी प्यादव ने फकर जवान को बूल्ड कर दिया और फकर जवान मात 27 बना कर पवेलियन लोटे अब टीम का स्कोर 47 पर 4 व वगा को 23 वे ओवर में लपी डवलू आउट करके पाकिस्तान की परिसानियां और बढ़ा दी क्यूंकि पाकिस्तान का स्कोर अब नरे पर पांच विकेट हो चुका था अब पाकिस्तान को कोई खरिसमा ही जिता सकता था बहिए पाकिस्तान के फिनेसर वल्लिवाज इप्तक पाकिस्तान को चारों खाने चित कर दिया अब पाकिस्तान का इसको 119 पर साथ विकेट हो चुका था कि बल्लिवाज 10 रन का आकड़ा भी नहीं चूँ सके और 32 ओवर में ही पूरी टीम 128 रन पर आल आउट हो गई टीम इंडिया ने 228 रन के इतहासे जीत दर्ज की और पाकि पसंद करते हुए 122 रन की मैच विनिंग पारी खेली जिसके चलते होने मैन आफ दे मैच चुना गया ने भी अंत तक संगर्स किया लेकिर इंडिया के बॉलर्स के आंगे उनकी एक नहीं चली तो दोस्तों कैसा लागा आपको यह मैच का हाईलाइट हमें कमेंट करके जरू बताएं अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक करना ना भूलें